mppsc assistant professor की हिंदी साहित्य टेस्ट सीरीज में आपका स्वागत है। साथियों, अगर आपका सपना है हिंदी साहित्य से असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का, तो साथियों ये टेस्ट सीरीज आपके लिए है। बिल्कुल निःशुल्क टेस्ट सीरीज है साथियों। यहाँ पर आपको मैं बता दूं साथियों कि आपका यहाँ पर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने दो प्रश्न पत्र दे रखे हैं। प्रथम प्रश्न पत्र जो कि आपका मध्य प्रदेश से संबंधित होगा और द्वितीय प्रश्न पत्र जो कि आपके विषय से संबंधित होगा, यानी कि आपका विषय अगर हिंदी साहित्य है तो उससे संबंधित होगा। और आपको एक बात और बता दूँ, यहाँ पर एम पी जी के पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो वहीं आपके हिंदी साहित्य से डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और साथियों ये जो डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे ये दस यूनिट से पूछे जाएंगे, ठीक है। दस यूनिट से मिला करके आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, यानी कि प्रत्येक यूनिट से आपके कितने क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक यूनिट से पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन हर यूनिट से आएंगे। तो साथियों मेरा यहाँ पर प्रयास रहेगा कि हर यूनिट से जो पंद्रह क्वेश्चन आएंगे आपके वो किस प्रकार के आएंगे, है ना, किस टाइप से आ सकते हैं, क्योंकि एमपीपीएससी ने जो पिछले एग्जाम लिए उसके आधार पर मैं आपको क्वेश्चन बनाया है मैंने, ठीक है। और यहाँ पर आपकी जो पहली यूनिट है एक बार देख ले, पहली पहली यूनिट जो आपकी है उससे पंद्रह क्वेश्चन पूछूंगा मैं अभी आपसे, ठीक है। और आपको पंद्रह क्वेश्चन के जवाब देना है, ठीक है। इसको टेस्ट सीरीज के टाइप लेना है आपको, और आपको पहले बिना मेरे क्वेश्चन का जवाब देने से पहले ही आपको पहले जवाब अपने मन में सोचना है कि क्या होगा, और फिर मैं लगाऊंगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपके पंद्रह में से कितने सही हो रहे हैं, ठीक है साथियों। और आपकी जो पहली यूनिट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहली यूनिट है आपका हिंदी भाषा उद्भव विकास और स्वरूप, ठीक है। आपको सिलेबस पता होना चाहिए कि आपका सिलेबस क्या है। तो आपकी इकाई एक, ये जो मध्य प्रदेश सहायक प्राध्यापक परीक्षा दो हज़ार बाईस है, हिंदी की जो पहली इकाई है वो आपकी हिंदी भाषा है, उसमें उद्भव विकास और स्वरूप आपको पढ़ना है। एक बार देख लें आप ध्यान से कि इसका क्या है सिलेबस, हिंदी भाषा का उद्भव एवं अपभ्रंश के क्षेत्रीय रूप, ठीक है। अगला है हिंदी प्रदेश उपभाषाएं तथा बोलियां, जिसमें अवधी, ब्रज, बघेली, मालवी, बुंदेली का परिचय, क्षेत्र एवं साहित्यिक योगदान, ठीक है। इसी प्रकार से साथियों यहाँ पर आप देखेंगे खड़ी बोली का साहित्यिक स्वरूप एवं विकास, सरस्वती तथा अन्य साहित्यिक पत्रिकाओं की भूमिका। इसी प्रकार से अगला आपका बिंदु है हिंदी के प्रचार प्रसार हेतु किए गए प्रयास एवं संस्थाओं की भूमिका एवं स्वतंत्रता आंदोलन में हिंदी की भूमिका। इसी प्रकार से आपकी पहली यूनिट में ही है देवनागरी लिपि का विकास, देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता, देवनागरी लिपि की प्रमुख विशेषताएं, ठीक है साथियों। तो यहाँ पर मैंने पूरे इस टेस्ट में आप देखेंगे कि आपका जो पहली यूनिट है इससे पंद्रह क्वेश्चन लेने का प्रयास किया है, ठीक है। इसी प्रकार से अपन आगे भी जो आपकी इकाई दो तीन चार इस प्रकार से दस यूनिट तक पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन लेने का प्रयास करेंगे। और आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हो तो जरूर कर दे, क्योंकि यहाँ अगर आप हिंदी साहित्य के हैं और हिंदी साहित्य की mp assistant professor की अगर टेस्ट सीरीज आप देना चाहते हैं तो निःशुल्क आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। तो साथियों पहला क्वेश्चन है आपके लिए, आप सभी से निवेदन है इसको टेस्ट सीरीज के अनुसार लेंगे। पहला क्वेश्चन है कि पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति इनमें से किस अपभ्रंश से हुई है। आपको बताना है कि पश्चिमी हिंदी की जो उत्पत्ति है इनमें से किस अपभ्रंश से हुई है। मागधी से हुई है, शौरसेनी से हुई है, अर्धमागधी से हुई है, पैशाची से हुई है। तो साथियों आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर जो पश्चिमी हिंदी की जो उत्पत्ति हुई है वो शौरसेनी अपभ्रंश हुई, ठीक है ना। किससे हुई है? शौरसेनी अपभ्रंश से हुई। तो आपको बिल्कुल इसका आंसर शौरसेनी अपभ्रंश अगर आपने लगाया है तो बिल्कुल आप सही हैं साथियों, ठीक है। तो समझ में आपको इस प्रकार से आपको अगला आंसर देना है, आप खुद देंगे। देखो अगला क्वेश्चन है पूर्वी हिंदी की उत्पत्ति इनमें से किस अपभ्रंश से हुई है। अब आपको बताना जो पूर्वी हिंदी है ना आपकी, उस पूर्वी हिंदी की जो यहाँ पर है उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई, बताना है आपको। मागधी से हुई है, शौरसेनी से हुई है, अर्धमागधी से हुई है, पैशाची से हुई है, ठीक है। तो आपको बताना है पूर्वी हिंदी। तो पूर्वी हिंदी के साथ ही आपको पता है अर्धमागधी से हुई है। अगर आपने अर्धमागधी लगाया है तो बिल्कुल सही है, ठीक है साथियों। ये इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। और मैं आपको बता दूं ये जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ या तो ये कभी आए हुए हैं या आने की पूरी संभावना, इसी प्रकार के क्वेश्चन मैंने लिए हैं, ठीक है। जो नेट सेट या फिर जो भी असिस्टेंट प्रोफेसर की एग्जाम होती है वहीं से क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहारी हिंदी की उत्पत्ति इनमें से किस अपभ्रंश से हुई है। आपको बताना है जो बिहारी हिंदी है इसकी उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है। तो साथियों आपको पता होगा कि जो बिहारी हिंदी है इसकी उत्पत्ति आपकी मागधी अपभ्रंश से हुई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपके लिए। अगला क्वेश्चन है कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती। अब आपको बताना है जो पूर्वी हिंदी आपकी इसके अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है। ब्रजभाषा, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। तो साथियों आपको पता है कि आपकी जो पूर्वी हिंदी में तीन बोली आती है उसमें अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। इसको एबीसी से ना अपन कर सकते हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ठीक है। ये तीनों ही आपकी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, ठीक है साथियों। ये हो गया आपका। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, पश्चिम हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है। आपको बताना पश्चिम हिंदी के अंतर्गत, तो ब्रजभाषा आती है या नहीं आती है, बुंदेली, कोरवी, अवधी। तो साथियों आपको बताया, अभी मैंने आपको बताया है कि क्या कि जो अवधी है ये तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, तो पश्चिम हिंदी के अंतर्गत क्या आ जाएगी आपकी ब्रजभाषा हो गई, बुंदेली हो गई, कोरवी हो गई, ठीक है, ये इसके अंतर्गत आ जाएगी, ठीक है साथियों। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है बिहारी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है। अब बिहारी हिंदी के अंतर्गत कौन सी नहीं आती है, तो साथियों आपको पता है भोजपुरी, मगही और मैथिली, ये जो तीनों जो हैं ये आपकी बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है, तो बघेली नहीं आती है, ठीक है। अभी पढ़ा अपनों ने बघेली को, ठीक है, तो बघेली इसके अंतर्गत नहीं आती है। आगे बढ़ते हैं, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है। साथियों आपको पता होगा मारवाड़ी, मालवी, मेवाती और अवधी में से कौन सी नहीं आती। तो साथियों मारवाड़ी, मालवी और मेवाती तीनों राजस्थानी है, लेकिन अवधी आपकी राजस्थानी नहीं है, ठीक है। इस प्रकार से आप क्वेश्चन का आंसर लगाते रहे अपने मन में भी, और लास्ट में आप जरूर बताएं कि आपके इस पंद्रह में से कितने सही हो रहे हैं, ठीक है। अगर पंद्रह में से आपके तेरह प्लस सही हो रहे हैं तो आपकी तैयारी अच्छी है, ठीक है। आगे हैं उज्जैन, रतलाम, इंदौर, देवास क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है। तो साथियों आपको पता है कि उज्जैन, रतलाम, इंदौर, देवास क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है, तो यहाँ पर आपको पता होगा यहाँ पर मालवी बोली बोली जाती है, ठीक है। मेरे लगाने से पहले ही आप अपने मन में सोच लेंगे आपका आंसर क्या आएगा, और फिर मैं लगाऊं तो आप देख लेना कि हाँ बिल्कुल सही है गलत है, ठीक है। अगला है आगरा, मथुरा, अलीगढ़, बरेली, बदायूं, एटा, मैनपुरी में कौन सी बोली बोली जाती है। तो साथियों आपको पता होगा, आप चारों ऑप्शन में से देख ले कौन सा सही होगा। और यहाँ पर देखो मैं चारों ऑप्शन के बजाय मैं बता दूँ, देखो अवधी, ब्रज, बघेली, मालवी, तो कौन सा सही होगा साथियों आपको पता है ब्रज जो है, ब्रज बोली जाती है आगरा, मथुरा, अलीगढ़, बरेली, बदायूं, एटा और मैनपुरी में, ठीक है। बिल्कुल याद रखेंगे साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है लखनऊ, उन्नाव, फतेहपुर, मिर्जापुर, रायबरेली, ठीक है, सीतापुर में कौन सी बोली बोली जाती है। तो साथियों आपको पता है, इसमें से बताओ अवधी, ब्रज, बघेली और मालवी चारों में से कौन सी बोली जाती है। तो साथियों आपको पता होगा लखनऊ, उन्नाव, फतेहपुर, मिर्जापुर, रायबरेली, सीतापुर में जो आपकी यहाँ पर अवधी बोली बोली जाती है, ठीक है साथियों। इसी प्रकार से आगे बढ़ना है। अगला क्वेश्चन है आपका ग्यारहवां, रीवा और उसके आसपास के क्षेत्रों में कौन सी बोली बोली जाती है। रीवा और उसके आसपास के क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है। चार ऑप्शन है अवधी, ब्रज, बघेली और मालवी। तो साथियों आपको पता होगा अगर आपका आंसर यहाँ पर बघेली है तो बिल्कुल सही है, क्योंकि रीवा और उसके आसपास से उसके आसपास के क्षेत्रों में बघेली बोली बोली जाती है। आगे बढ़ते हैं, बारहवां क्वेश्चन है, ग्वालियर ओरछा सागर में कौन सी बोली बोली जाती है? आपको बिना देखे लगाना है, बताओ ग्वालियर ओरछा सागर में। तो साथियों अवधी, बुंदेली, बघेली और मालवी, ये चार ऑप्शन है। अगर इस चारों ऑप्शन में से अगर आप यहाँ पर बुंदेली लगा रहे हो तो बिल्कुल सही है, ग्वालियर ओरछा सागर में बुंदेली बोली बोली जाती है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है आपका तेरहवा, मेरठ, सहारनपुर, बिजनौर किस बोली के क्षेत्र में आते हैं? तो साथियों आपको पता होगा, तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, खड़ी बोली, ब्रजभाषा, अवधी और बुंदेली। और इसमें से अगर आप खड़ी बोली लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, मेरठ, सहारनपुर, ठीक है, बिजनौर में खड़ी बोली बोली जाती है। आगे बढ़ते हैं, चौदह क्वेश्चन है आपका, देवनागरी में अ की बारहखड़ी का सुझाव किसने दिया था? साथियों देवनागरी में अ की जो बारहखड़ी बनाने का जो सुझाव दिया था वो किसने दिया था आपको बताना है। तो साथियों इसमें चार ऑप्शन है, नरेंद्र देव, डॉक्टर श्याम सुंदर दास, काका कालेलकर और विनोबा भावे। और साथियों अगर यहाँ पर आप आंसर दे रहे हो काका कालेलकर तो बिल्कुल सही है साथियों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है आपका, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा कहाँ पर स्थित है? ये मद्रास में है, वर्धा में, पुणे या मुंबई में। और साथियों अगर आपका आंसर जो है यहाँ पर मद्रास है तो बिल्कुल सही है साथियों। इस प्रकार साथियों इस पहले यूनिट के मैंने अभी आपको पंद्रह क्वेश्चन करवाए हैं। इसी प्रकार से अगले यूनिट के पंद्रह क्वेश्चन, इस प्रकार सब यूनिट के पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।